जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए सामान्य विज्ञान से संबंधित OLD PAPER 2018 का। जो भी MP JAIL PRAHARI परीक्षा की तैयारी कर रहा है तो वह देख लें कि किस प्रकार का पेपर आया था 2018 में। सामान्य विज्ञान से संबंधित जो क्वेश्चन है इस प्रकार आए थे। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वह आपके यहाँ तक पहुँचे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में आपको सर्च करना होगा आईएएस स्टडी ट्रिक। यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो भी वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल होती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देंगे, कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। बहुत सारा स्टडी मटेरियल भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा। और तो चलिए देखते हैं कि 2018 में किस प्रकार का OLD PAPER आया था MP JAIL PRAHARI का। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश का सबसे अच्छा स्रोत है जो कम से कम ऊर्जा की खपत करता है। अगर आपसे आंसर बनता है तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं इसका आंसर क्या होगा। एलईडी, फिलामेंट लैंप या सीएफएल या फ्लोरोसेंट लैंप। तो वह कौन सा प्रकाश का सबसे अच्छा स्रोत है जो कम से कम ऊर्जा की खपत करता है? तो आपका जो आंसर होगा वह है एलईडी। एलईडी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, गंभीर बीमारियों पर लागू होने वाले लक्षण की पहचान करें। रिकवरी धीमी होती है या सामान्य स्वास्थ्य पर कोई प्रभाव, बड़ा प्रभाव नहीं पड़ता, या गंभीर बीमारियों के परिणाम स्वरूप मृत्यु हो जाती है, या बीमारियां लंबे समय तक चलती हैं। तो क्या होगा इसका आंसर? गंभीर बीमारियों पर लागू होने वाले लक्षणों की पहचान करें। तो आपका जो राइट आंसर है वह है सामान्य स्वास्थ्य पर कोई बड़ा प्रभाव नहीं पड़ता। इसका आंसर होगा विकल्प नंबर दो। अगला क्वेश्चन है कि एक उभयलिंगी फूल में मौजूद चार भृमि निम्न हैं, कौन से हैं बताइए, क्या होगा इसका आंसर? एक उभयलिंगी फूल में मौजूद चार भृमि निम्न हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है पुष्प कोश, पुमंग, दलपुंज और जायंग। यह जो है आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर तीन। अगला क्वेश्चन है, एक निश्चित पैटर्न में एक ही खेत में एक साथ दो या दो से अधिक फसलों को उगाना निम्न कहलाता है। तो क्या कहलाता है? यह फसल का चक्रीकरण, शीतकालीन फसल, मिश्रित फसल या अंतर फसल। जल्दी से बताइए, एक निश्चित पैटर्न में एक ही खेत में एक साथ दो या दो से अधिक फसलों को उगाना क्या कहलाता है? तो इसका आंसर होगा अंतर फसल। क्या होगा? अंतर फसल, विकल्प नंबर चार, इंटरक्रॉपिंग। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा द्विपार्श्व समिति समिति जीव है? सममिति जीव बताना है, कौन सा है जल्दी से बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा द्विपार्श्व सममिति जीव है? तो आपका आंसर होगा केंचुआ। क्या होगा? केंचुआ, विकल्प नंबर चार राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक गोताखोर एक स्विमिंग पूल को पार करने में सक्षम है, इसके द्वारा पदार्थों के कणों का कौन सा विशेष गुण प्रदर्शित होता है? पानी में अंतराणुक आकर्षण बल प्रबल है या पानी में अंतराणुक आकर्षण बल कमजोर है, पदार्थ के कण लगातार गति में है, पदार्थ के कणों को नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता। तो इसका जो सही आंसर है वह है पानी में अंतराणुक आकर्षण बल कमजोर है, विकल्प नंबर दो आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि वाहन की पश्च दृष्टि दर्पणों को निर्मित करना कहलाता चाहिए। वाहन की पश्च दृष्टि दर्पणों को निर्मित करना चाहिए उल्टा और छोटा प्रतिबिंब या अभिवर्धित और उल्टा प्रतिबिंब, अभिवर्धित और सीधा प्रतिबिंब, या अगला जो अपना विकल्प है छोटा आभासी और सीधा प्रतिबिंब। तो आपका आंसर है छोटा आभासी और सीधा प्रतिबिंब, विकल्प नंबर चार आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि वायुमंडलीय नाइट्रोजन पौधों और पशुओं द्वारा सीधे नहीं ली जा सकती। मृदा में उपस्थित कुछ जीवाणु और नीले हरे शैवाल नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के अवशोषक रूपों में परिवर्तित करते हैं, जैसे कि जैसे कि नाइट्रस और नाइट्रेट्स, प्रोटीन, अमीनो अम्ल या न्यूक्लिक अम्ल। तो आपका आंसर होगा विकल्प नंबर एक, नाइटाई नाइट्राइटस और नाइट्रेट्स। अगला क्वेश्चन है कि गर्मियों के मौसम में घर की ऊपरी और बाहरी सतह को सफ़ेद रंग दिया जाता है, क्यों? तो क्यों दिया जाता है? सफ़ेद सतह अधिक ऊष्मा ऊर्जा परावर्तित करती है और कम ऊष्मा ऊर्जित अवशोषित करती है। या सफ़ेद सतह अधिक ऊष्मा ऊर्जा अवशोषित करती है और कम ऊर्जा ऊष्मा ऊर्जा परिवर्तित करती है। या अगला विकल्प है, यह सस्ता और लंबे समय तक चलने वाला होता है, यह इमारत को बेहतर रूप देता है। तो क्या होगा इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो सही आंसर है वह है सफ़ेद सतह अधिक ऊष्मा ऊर्जा परावर्तित करती है और कम ऊष्मा ऊर्जा अवशोषित करती है। अगला क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन खालिस्तान की क्रिया से होता है, पूरा होता है तो किसकी क्रिया से? आंत्र रस, पित्त या अग्नाशय या अमावस आमाशय रस, अग्राशय रस या आमाशय रस। तो आपका आंसर है आंतरस, आंत्र रस। अगला क्वेश्चन है, कुछ लवण वातावरण से जल को अवशोषित करते हैं और उसमें घुल जाते हैं, इन लवणों की निम्न विशेषता है। क्या है इनकी निम्न विशेषता? तो इनकी निम्न विशेषता है प्रस्वेदन। क्या है? प्रस्वेदन, प्रस्वेदन विकल्प नंबर तीन। अगला क्वेश्चन है, एक रासायनिक परिवर्तन की विशेषताओं के संदर्भ में असत्य कथन का चयन करें। असत्य कथन का चयन, उत्पादों की विशेषताओं का अभिकारकों से अलग होना, नए पदार्थ का निर्माण करना, अभिक्रिया के दौरान ऊष्मा पैदा करना या परिणाम स्वरूप अधिकांश अभिक्रियाओं में ऊर्जा परिवर्तन। तो आपका राइट आंसर है अभिक्रिया के दौरान ऊष्मा पैदा करना। अगला क्वेश्चन है, मानव कान के लिए श्रव्य आवृत्ति की सीमा निम्न होती है, कितनी होती है? तो आपका आंसर होगा बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज। अगला क्वेश्चन है कि दो अवशोष आवेशित निकायों को दस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है, उन दोनों के बीच कार्यरत बल निम्न है, तो कितना है? तो आपका राइट आंसर होगा गुरुत्वीय बल और स्थिर विद्युत बल। आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन है, एक प्रयोगात्मक सेटअप में दिए गए पदार्थ जैसे नारियल का तेल, अंडे की सफ़ेदी, साधारण नमक, रेत क्रमशः 250 मिली वाले चार बीकरों में पानी के साथ अच्छी तरह मिश्रित किए गए हैं, उनमें से कौन सा टिंडल प्रभाव दिखाएगा? कौन सा दिखाएगा? तो आपका आंसर होगा 200 मिली जल में 20 मिली अंडे की सफ़ेदी। अगला क्वेश्चन है, समुद्री समीर कब चलती है? रात के दौरान, दिन के दौरान, पूरे दिन या वैकल्पिक दिन। समुद्री समीर कब चलती है? दिन के दौरान। कब चलती है? दिन के दौरान। विकल्प नंबर दो आपका राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सजातीय मिश्रण है? सजातीय मिश्रण बताना है, जल्दी से बताइए। स्टार्च विलयन, पानी में छाछ, पानी में चीनी या नाले का पानी? तो आपका आंसर होगा पानी में चीनी, विकल्प नंबर तीन। अगला क्वेश्चन है, दिया गया दूरी समय ग्राफ दर्शाता है। तो क्या दर्शाता है? परिवर्तनीय वेग के साथ चल रहा एक निकाय या निरंतर वेग के साथ चल रहा एक निकाय या विश्राम का एक विश्राम पर एक निकाय या सीधी रेखा पथ के साथ चल रहा एक निकाय। तो आपका आंसर है विश्राम पर एक निकाय, विकल्प नंबर तीन। अगला क्वेश्चन है, न्यूरॉन के दिए गए चित्र में एक, दो, तीन और चार की पहचान करें। तो इसका जो राइट आंसर है वह है कोशिका पिंड, द्रुमका, अंतरिकाक्ष और तंत्रिका फलागम। अगला क्वेश्चन है, एक आयन एक्स टू प्लस में अठारह इलेक्ट्रॉन और बीस न्यूट्रॉन होते हैं, तत्व का नाम बताइए। तो तत्व का नाम क्या है? कैल्शियम। क्या है तत्व का नाम? कैल्शियम, विकल्प नंबर दो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना होगा। टेलीग्राम ऐप में आपको सर्च करना होगा आईएएस स्टडी ट्रैक। यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम जो भी वीडियो बनाते हैं उसकी जो पीडीएफ फाइल होती है वह हम टेलीग्राम ग्रुप में आपके लिए उपलब्ध कर देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।